फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे पोल्ट्री और देसी का जो फार्म है वो बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, क्या क्या चीज़ों का ज़रूरत है, कैसे फार्म बनाना है, इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो हमारे चैनल पे देसी मुर्गी, पोल्ट्री मुर्गी के ऊपर सारे वीडियो दिया जाता है मेडिसिन के ऊपर। तो हमारे चैनल पे नए हुए तो सब्सक्राइब कीजिए और साइड में बेल आइकन वो भी दबा दीजिए। तो आज शुरू करते हैं देसी और पोल्ट्री का जो शीट है, शेड बनाने के लिए क्या क्या चाहिए। बहुत तरह की शेड रहते हैं, जैसे ऐसे एक शेड हो गया, फिर दूसरा एक शेड हो गया, हमने पहले दिखाया, ऐसे एक शेड हो गया। कैसे भी आप शेड बना सकते हैं और शेड बनाने के बाद ही आपको तुरंत चाहिए फीडर और डिंकर। फीडर डिंकर कैसा होता है, ऐसे एक टाइप का आता है जैसे वो ऑटोमेटिक रहता है, इसमें पोल्ट्री का बहुत ज़्यादा काम आता है, या देसी में भी ऐसे लग जाता है मैनुअल में, और छोटा फीडर में भी लग जाता है। आप कौन सी टाइप का भी ले सकते हैं, देसी या पोल्ट्री कर रहे हैं उसके हिसाब से आप मैनुअल या फिर जो ऑटोमेटिक है उसको ले सकते हैं। उसके तुरंत बाद आ जाता है आपका जो शेड बनाया आपने, शेड में कितना बच्चा रख रहे हैं, किस हिसाब से बना रहे, क्या इसमें कितना देसी या पोल्ट्री कर रहे हैं, उसके हिसाब से आपको ब्रूडिंग घर बनाना है। ब्रूडर घर मतलब जिसमें बच्चा रहता है, जिसमें लाइट दे के रखना पड़ता है, उसमें दाना पानी सब रहता है। आप अंदर देख लीजिए, यहाँ पे दो सिस्टम, तीन सिस्टम, बहुत सारा सिस्टम आता है। ये जो सिस्टम है इसमें काफ़ी ज़्यादा बड़ा रहता है, इसमें काफ़ी ज़्यादा बच्चा जब रहते हैं तब इसको हम देते हैं। इसमें ऊपर जो ढक्कन है उसके अंदर बहुत सारा बल्ब लगा हुआ है, चार पांच। इसमें गर्मी मिलता है, जो बच्चे को गर्मी मिलता है और चारी बाजू घूमता है। इस सिस्टम में छोटा छोटा रहता है, इसमें एक ही बल्ब से काम हो जाता है। इसमें छोटा बच्चे को इसे ढक देना पड़ता है, तब जाके इसको हीट मिलता रहता है। इसमें आपको बड़ा में बहुत सारा जब बच्चा रहेगा 500, एक बॉर्डर में 500 बच्चा आ जाएगा। इसमें तीन चार डिंकर दिया रहता है और नीचे जो दाना रहता है वो पेपर में दिया जाता है। तो आप देख सकते हैं ऐसा आता है बड़ा बॉर्डर ब्रूडिंग सिस्टम, काफ़ी सिंपल है और आप इसको कर सकते हैं। फार्म बनाने के लिए पहले आपको चारी बाजू जो नेट प्लास्टिक है ठंडी के लिए जो डालना पड़ेगा वो भी डालना पड़ेगा। उसके बाद आता है मेडिसिन। मेडिसिन में आपको जो जो मेडिसिन चाहिए सब लेना पड़ेगा। मेडिसिन का किट आता है हमारा, नीचे लिंक है वहाँ से आप देख सकते हैं। या फिर जो मेडिसिन है उसमें आता है आपका सर्दी का, टॉयलेट का एंटीबायोटिक आता है, फिर विटामिन सब आ जाता है, इंजेक्शन भी आता है। ये सब चीज़ फार्म में पहले स्टेप में आपको लेना पड़ेगा। ये जो साइड में प्लास्टिक दिख रहा है ये भी डालना पड़ेगा। फीडर डिंकर हो गया, फार्म हो गया, फीडर डिंकर हो गया, उसके बाद मेडिसिन हो गए। ये सब चीज़ आपको एकदम पहले से तैयार रखना पड़ेगा। उसके बाद ही आप बच्चे को ला सकते हैं। उससे पहले आपको ब्रूडिंग का जो घर है उसको सही तरह से रेडी करना पड़ेगा। उसके बाद आता है आपका फीड।
फीड आपको पहले पोल्ट्री का जो स्टार्टर फीड है, पोल्ट्री का स्टार्टर फीड लेना पड़ेगा। देसी के लिए भी स्टार्टर फीड चाहिए, स्टार्टर या फिर प्री स्टार्टर आप दे सकते हैं पहले सात दिनों तक प्री स्टार्टर, उसके बाद स्टार्टर। उसका वीडियो भी हमारा आई बटन में आ रहा है, आप देख सकते हैं क्या क्या वीडियो है। गर्मी के लिए यहाँ पे पोल्ट्री के लिए फ़ैन लगा हुआ है और आप लगा सकते हैं या फिर नहीं भी लगा सकते तो भी चलेगा। ये है ऑटो ड्रिंकर, इसमें पानी आता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे ही इसमें पानी आता है और दाना दिया जाता है। तो आपको समझ में आ गया होगा poultry farm बनाने के लिए क्या क्या चाहिए। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर नए हुए तो सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।